नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Garud Dharmarth पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। 9 जून 2023 आषाढ़ महीने के पहले शुक्रवार को करें एक मुट्ठी चावल एक दीपक का महा उपाय। जीवन के हर दोहक से मिल जाएगी आपको मुक्ति। mata lakshmi जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में होगी धन की वर्षा। हमारे धर्मशास्त्र में आषाढ़ महीने को पवित्र महीना भी समझा जाता है। कहा जाता है महीने का जो पहला शुक्रवार होता है वह कोई साधारण सा शुक्रवार नहीं होता है, बल्कि महाशुक्रवार होता है। इसी दिन mata lakshmi जी बहुत ही प्रसन्न मुद्रा में होती है और अपने हर भक्तों पर दोनों हाथों से कृपा बरसाती है। महीने के पहले शुक्रवार को अगर आप एक मुट्ठी चावल एक दिए का महाउपाय कर लेते हैं, जिसके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं, तो मान के चलिए लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन के धन संबंधित हर परेशानी खत्म हो जाएगी। और सिर्फ एक मुट्ठी चावल और एक दीपक के महा उपाय से आपके जीवन में धन चुंबक की तरह चला आएगा। दोस्तों, हिंदू धर्म में सप्ताह का सभी दिन किसी न किसी देवी देवताओं को समर्पित होता है। जैसे सोमवार का दिन भगवान भोलेनाथ को, मंगलवार का दिन हनुमान जी महाराज को, बुधवार का दिन भगवान गणेश जी को, तो बृहस्पतिवार का दिन भगवान जी को, इसी तरह से शुक्रवार का दिन समर्पित होता है mata lakshmi जी को। कहा जाता है कोई भी व्यक्ति अगर सभी शुक्रवार को mata lakshmi जी की थोड़ी सी भी पूजा पाठ करता है तो उस व्यक्ति को mata lakshmi जी का वो आशीर्वाद मिलता है, जिसके बाद उस व्यक्ति को जीवन में धन संबंधित किसी भी तरह की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता है। mata lakshmi जी एक ऐसी देवी है जो किसी भी व्यक्ति की हल्की सी ही पूजा से ही प्रसन्न हो जाती हैं। देखिए दोस्तों, एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर आप चाहते हैं कि mata lakshmi जी आपकी पूजा से प्रसन्न हो जाए, अगर आप कोई भी उपाय करें उस उपाय का लाभ आपको शुक्रवार के दिन करने पर मिल जाए, या आप चाहते हैं कि आपकी पूजा जो है वो mata lakshmi जी के सामने सिद्ध हो जाए, तो इसके लिए आपको लगातार 10, 12, 15 शुक्रवार तक पूजा पाठ उपाय करना होता है। लेकिन आषाढ़ महीने का जो पहला होता है, यह एक ऐसा शुक्रवार होता है जिस दिन mata lakshmi जी अपने भक्तों पर दोनों हाथों से कृपा बरसाती हैं। और इस दौरान मतलब इस महाशुक्रवार के दिन जो 9 जून 2023 को पड़ रहा है, इस दिन अगर आपने सिर्फ एक दिए और एक मुट्ठी के चावल का वह उपाय कर लिया जो आपको हम तुरंत ही बताने जा रहे हैं, तो दोस्तों मान के चलिए mata lakshmi जी की वो कृपा आपको मिलेगी, जिसके बाद आपके की गरीबी, परेशानी, कष्ट, दिक्कतें, समस्याओं से आपको तुरंत ही एक ही दिन के उपाय से मुक्ति मिल जाएगी। दूसरी तरफ आपके जीवन में धन चारों दिशाओं से खींचा हुआ चला आएगा। एक तरीके से समझ।
लीजिए। लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन में धन की वर्षा होगी। दोस्तों, आषाढ़ महीने का जो पहला शुक्रवार 9 जून 2023 को पड़ने जा रहा है, अगर आपने अपने जीवन का सिर्फ दो या चार मिनट निकाल करके इस माह के दिन एक दीपक और एक मुट्ठी चावल का वह महा उपाय कर लिया जो आपको हम सही तरीके से बताएंगे और सही मुहूर्त पर अगर आपने कर लिया तो दोस्तों यकीन मानिए mata lakshmi जी की वो कृपा आपको मिलेगी, जिसके बाद आपके जीवन में आपको कामयाब होने से कोई भी नहीं रोक सकता है। क्योंकि कहा जाता है दोस्तों, किसी भी व्यक्ति को अगर mata lakshmi जी की मिल जाए उसके बाद उस व्यक्ति को ही नहीं बल्कि उस व्यक्ति की आने सात पीढ़ी को भी पैसे की किल्लत नहीं होती है। इसीलिए अगर आप भी चाहते हैं कि mata lakshmi जी की कृपा आप पे और आपके परिवार पर हमेशा बनी रहे, mata lakshmi जी की कृपा से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करें, आपके जीवन में धन खींचा हुआ चला आया आपके पास, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जय माता जी की। और एक काम कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राशि डालना मत भूलिएगा ताकि आपकी राशि के अनुसार हमको कोई भी ऐसा पता चलता है जिस उपाय से आपको कोई भी लाभ पहुंच सके वो हम आपको रिप्लाई के माध्यम से बता देंगे। इसलिए सबसे पहले तो आप लोग दोस्तों एक काम कीजिए, वीडियो लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में राशि डालना मत भूलिएगा। अब आपको हम ये जो भी उपाय बताने आ रहे हैं महीने के पहले के दिन के लिए दोस्तों, इन उपायों का लाभ आपको तभी मिलेगा जब आप इन उपायों को सही मुहूर्त पर करेंगे। देखिए लोग करते क्या है, वो पूजा पाठ तो करते हैं लोग और उपाय भी करते हैं, लेकिन गलती क्या कर देते हैं, बहुत से लोग वह लोग उपाय को करते वक्त मुहूर्त का ध्यान नहीं देते हैं। कभी भी जो उपाय उनको मुहूर्तपन ना किया जाए या नियम अनुसार ना किया जाए तो हमको उनका लाभ नहीं मिलता है। दोस्तों, यह जो आषाढ़ महीने का महाशुक्रवार है, यह पूरे साल में सिर्फ एक दिन के लिए आता है। यह इतना ताकतवर शुक्रवार होता है कि इस दिन की गई आपकी थोड़ी सी ही पूजा से न केवल आपको बल्कि आपके पूरे परिवार को लाभ मिलता है। इसीलिए दोस्तों यह जो उपाय आप लोग को हम बताने आ रहे हैं, इनको कहीं पर लिख लीजिए और इनके उपायों को लिखने के बाद इनके साथ इनकी मुहूर्त को भी लिख लीजिएगा। चलिए प्रिय दोस्तों, आपको उपायों के बारे में बताते हैं, लेकिन अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है। पहले आप वीडियो को लाइक के पीछे सबसे पहला महा उपाय है कर्ज मुक्ति का महा उपाय। अब मान लीजिए आपने कर्ज लिया था अपना घर बनवाने के लिए, जमीन खरीदने के लिए, अपना इलाज करवाने के लिए, बच्चों की पढ़ाई के लिए, आप कर्ज के मजाल में फंसते हुए चले आ रहे हैं, कर्ज के बोझ से दबते हुए चले आ रहे हैं। आपको कोई भी नहीं दिखाई दे रहा है कि कैसे आपको कर्ज के माईजाल से मुक्ति मिलेगी।
तो ये महाउपाय कर लीजिए जो वैशाख महीने के पहले शुक्रवार के दिन अगर आप करते हैं तो दोस्तों आपको कर्ज के माईजाल से मुक्ति मिल जाएगी। दोस्तों किसी भी महालक्ष्मी मंदिर जाइए, वहां पर जाने के बाद आपको सिर्फ एक लाल चुनरी वहां पर अर्पित करना है। अगर आपने आषाढ़ महीने के पहले शुक्रवार के दिन किसी भी महालक्ष्मी जी की मंदिर जाकर के एक लाल चुनरी कर दी, इतना कन्या भर से आप खुद देखेंगे कि आपके जीवन में आपका कर्ज जो होगा वो धीरे धीरे खत्म होता हुआ चलाएगा। दूसरा उपाय है दोस्तों शुक्र ग्रह को मजबूत करने का महाउपाय। दोस्तों एक बात का ध्यान रखिएगा, जिस व्यक्ति का शुक्र ग्रह मजबूत नहीं होता है वह व्यक्ति कितनी ही मेहनत कर ले, कितना ही परिश्रम कर ले, कभी भी उसको जीवन में धन संबंधित फायदा हो ही नहीं सकता है। तो आपको क्या करना है? आपको कुछ भी नहीं करना है। दोस्तों शुक्रवार दिन mata lakshmi जी के किसी भी मंदिर को जाइए, वहां पर जो बाहर बैठे भिखारी होते हैं उनको पीले वस्त्र में एक मुट्ठी चावल रख के दान कर दीजिए। इतना करने भर से मान के चलिए mata lakshmi जी की कृपा से आपके जीवन में आपका शुक्र ग्रह आपका साथ देना चालू कर देगा और धन संबंधित आप जो भी निर्णय लेंगे उस निर्णय से सिर्फ आपको फायदा पहुंचेगा। तीसरा, अगर आप चाहते हैं कि लक्ष्मी जी की कृपा आप पे और आपके परिवार पर हमेशा बनी रहे तो आषाढ़ महीने के पहले शुक्रवार के दिन बहुत ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। आषाढ़ महीने के पहले शुक्रवार के दिन आपको एक नई झाड़ू सूर्यास्त से पहले खरीद करके लानी है। सूर्यास्त से पहले इस झाड़ू को खरीद करके लाइए, अपने घर के उत्तर दिशा में इसको रख दीजिए। उत्तर दिशा में रखने से पहले इस बात का थोड़ा ध्यान रखिएगा, इस पर आप थोड़ा सा छिड़क दीजिएगा, बस इतना आपको करना है। और इतना अगर आपने आषाढ़ महीने के पहले शुक्रवार के दिन कर दिया दोस्तों, यकीन मानिए इतना उपाय करने भर से आपको पता चलेगा कि आपके घर पर mata lakshmi जी की कृपा बनेगी और mata lakshmi जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धान आने के रास्ते खुल जाएंगे, क्योंकि जो झाड़ू होती है वो mata lakshmi जी का प्रतीक मानी जाती। चौथा उपाय है दोस्तों दुर्भाग्य को भाग्य में का महा उपाय। यह जो उपाय हम आपको बताने आ रहे हैं, यह उपाय आषाढ़ महीने के पहले शुक्रवार के दिन जिस व्यक्ति ने भी कर लिया उसका दुर्भाग्य उसका पीछा छोड़ देता है और उसका दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाता है। आपको क्या करना है बहुत ध्यान से सुनिएगा। जो एक गाय होती है दोस्तों, जो आपके घर के पास गाय टहलती है, गाय में तैंतीस कोटि देवी देवताओं का वास होता है। गाय के गोबर में mata lakshmi जी वास करत हैं और गोमूत्र में माता गंगा जी वास करती हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आषाढ़ महीने के पहले शुक्रवार के दिन आपको तैंतीस कोटि देवताओं के साथ mata lakshmi जी और माता गंगा जी का आशीर्वाद प्राप्त हो तो दोस्तों ग्यारह रोटी बनवाइए अपने।
घर पर ग्यारह रोटी पर आपको थोड़ा थोड़ा सा गुड़ की भेली रख देनी है और ग्यारह रोटी किसी भी गाय को ऐसे खिला देना है। अगर आपने वैशाख महीने के पहले शुक्रवार के दिन यहाँ लिया, दोस्तों आपका दुर्भाग्य आपका पीछा छोड़ देगा और आपके जीवन में आप खुद देखेंगे कि आप अपनी कितनी उन्नति करेंगे। अब आपको जो हम उपाय बताने आ रहे हैं ये बहुत ध्यान से सुनिएगा। आषाढ़ महीने के पहले शुक्रवार के दिन यह उपाय अगर आप करते हैं तो मान के चलिए आपकी बेफिजूल खर्ची रुक जाएगी। क्या करना है, देखिए, सूर्यास्त जब हो जाता है सात बजे के बाद आपको नहाना है, धोना है, सफेद का धारण करना है, क्योंकि यह जो उपाय हम आपको बताने वाले हैं यह उपाय बहुत ही अचूक उपाय है। इस उपाय को करने से आपको mata lakshmi जी की कृपा मिलेगी। गाय के दूध से बना हुआ भी लेना है, उसको किसी भी दीपक में डालना है और mata lakshmi जी की कला चित्र जो आपके घर पे पूजा घर पर है वहां पर बैठना है, उस दीपक को रखना है। दीपक को रखने के बाद वो आपको आपका मुख पूर्व दिशा में होना चाहिए। अब आपको दीपक उसमें एक लौंग डाल देना है। यह उपाय अगर आपने कर दिया तो मान के दोस्तों आपके घर की बेफिजूल खर्ची जो होगी वो अब बंद हो जाएगी। यह उपाय बैसाख महीने के पहले शुक्रवार को करना ही चाहिए आपको, अगर आप चाहते हैं कि आपके घर पर पैसा टिके। अब आखिरी उपाय जो हम आपको बताने आ रहे हैं दोस्तों, यह एक ऐसा उपाय है जिसके बाद आपके घर पर धन चुंबक की तरह खींचा हुआ चला आएगा। आपको क्या क्या बहुत ध्यान से सुनिएगा। आपको चाहिए एक लाल कपड़ा, तीन कपूर, एक लौंग और कम से कम इक्यावन काली मिर्च के दाने। हम फिर से रिपीट कर देंगे दोस्तों, एक लाल कपड़ा, एक मुट्ठी चावल, तीन कपूर, इक्यावन काली मिर्च के दाने। अब आपको ये सारी चीजों को एक लाल कपड़े में, जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इसको लाल कपड़े पर रखिए। mata lakshmi जी की जो कला चित्र है वहीं पर आपको रखना है। वहां पर के बाद mata lakshmi जी का आपको बीज मंत्र बोलना है, जो है इस बीज मंत्र का जाप कम से कम एक हजार एक बार कीजिए। अब इसी वस्त्र को लाल पोटली से बांध दीजिए और सूर्यास्त के बाद इस पोटली को अपनी अलमारी में, तिजोरी में रख दीजिए, या मान लीजिए आप व्यापारी हैं तो व्यापारी थान पर रख दीजिए। आप खुद देखेंगे क्योंकि mata lakshmi जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन चुंबक की तरह हुआ चला आएगा। इतना धन आएगा जिसकी आपने कल्पना नहीं की होगी। बस ये आषाढ़ महीने से पहले को आपको ये सब उपाय करने हैं जिससे mata lakshmi जी की आपको कृपा प्राप्त होगी। आशा है कि आज की इस प्रस्तुति में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दें। धन्यवाद वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए।